नमस्कार दोस्तों, अगर ऑल्ट कॉइन्स में आपका एक्सपोजर है तो ये वीडियो आपके लिए देखना बहुत ज़रूरी है। बिटकॉइन की डोमिनेंस को ध्यान में रख के और ऑल्ट कॉइन के सीजन को ध्यान में रख के कैसे आपको अपने ऑल्ट कॉइन्स की एग्जिट प्लान करनी है उसके बारे में डिटेल में जाएंगे। मेरा नाम है रोहित और क्रिस्टियानो के साथ मिलकर हमने एक ग्लोबल कोलैबोरेशन की है जहां पर हम आपके लिए डेली टेक्निकल एनालिसिस लेकर आ रहे हैं। ये वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपको इसमें कुछ भी अच्छा लगे तो थम्स अप करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फटाफट से सबसे पहले हम बिटकॉइन के प्राइस से शुरू करते हैं। Before we come to the altcoin details, bitcoin के प्राइस में वन आवरली पे दो तीन कैंडल्स जो हैं $48,000 की रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोज हुई हैं। ये अच्छा साइन है, बट उसके बाद उसने गिव अप कर दिया। अभी लेटेस्ट देखते हैं क्या चल रहा है, बट फिलहाल बिटकॉइन 47,000 से अच्छा जंप लेके आया था। मैंने आपको बोला था कि मैं खुद लॉन्ग लूंगा अगर 48,000 के ऊपर प्राइस स्टेबल हो जाता है। फोर आवरली की कुछ कैंडल्स 48,000 के ऊपर क्लोज हो पाती हैं कि नहीं, बट फिलहाल अगर आप देखेंगे तो फोर आवरली की कोई भी एक भी कैंडल $48,000 के ऊपर क्लोज नहीं हुई है, जो हमारी ऑरेंज लाइन है उसके ऊपर क्लोज नहीं हुई है। तो यहाँ पे हमें तीन सिनेरियोज बनते हुए दिख रहे हैं। एक सिनेरियो है कि यहाँ से अब हम दोबारा ऊपर जाएंगे, रुकेंगे नहीं, थमेंगे नहीं, और 52,000 के अपने गोल्डन पॉकेट को ब्रेक करते हुए, फिबोनाची गोल्डन पॉकेट को ब्रेक करते हुए ऊपर जाएंगे। सेकंड सिनेरियो है एक बार नीचे रिजेक्ट करके आएंगे और फिर ऊपर जाएंगे। तो ये दो सिनेरियो मेरे को मोस्ट लाइकली होते हुए दिख रहे हैं अगर मोमेंटम रहा। और तीसरा जो है सिनेरियो जिसे हम डिस्कार्ड नहीं कर सकते, जो हमने कल माया जाल आपको बताया था, वो ये है कि हम 48,000 से गिर के 42,000 और 51,000 के बीच में ही घूमते रहेंगे for at least next few weeks, जब तक अक्टूबर का मोमेंटम दोबारा नहीं आ जाता। ये तीन सिनेरियो हमारे सामने होते हुए बन रहे हैं। हमें किसी भी सिनेरियो को दरकिनार नहीं करना है, क्योंकि जब तक हमें एक सॉलिड वॉल्यूम 48,000 के ऊपर बनती हुई नहीं दिख रही है तब तक हम श्योर नहीं हो सकते हैं। ETHEREUM के केस में थोड़ा सा हाल उल्टा है। मैंने आपको कल बोला था कि अगर ETHEREUM हमारा ऑरेंज बॉक्स ब्रेक कर देता है तो हमें $4,000 पे जाना है। ETHEREUM में ऑलरेडी 6% का पंप आ चुका है, तो $4,000 का हमारा टारगेट देखते हुए बनता है, बट उसके लिए बिटकॉइन को थोड़ा सपोर्ट देना पड़ेगा। बिटकॉइन को एटलीस्ट $48,000 के ऊपर स्थिर रहना है, तब जाके हम ETHEREUM पे टेस्ट कर सकते हैं $4,000 का अगला मनोवैज्ञानिक लेवल जो हमारा प्रीवियस हाई भी है। तो ये ETHEREUM के बुल रन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फटाफट से एक बार ETHEREUM टू बिटकॉइन की तरफ ध्यान देते हैं, क्योंकि यहाँ से हमारी ऑल्ट कॉइन की मेन स्ट्रैटेजी शुरू होती है कि अगर आप देखें ग्लोबली जो है हिस्टोरिकली ETHEREUM का जो ETHEREUM टू बिटकॉइन परसेंटेज जो है 8.09%, वहां पे हमारी अगली बड़ी रेजिस्टेंस है। इस समय जो ETHEREUM है वो बिटकॉइन के प्राइस का, मार्केट कैप का 7.5% पे चल रहा है, ठीक है। तो ये इसके लिए बहुत बड़ी रेजिस्टेंस है जिसको ब्रेक करना है, जो हिस्ट्री में ETHEREUM के प्राइस ने मुझे नहीं लगता कि कभी तोड़ी है। तो डेटा दिखाता है कि ETHEREUM has gone stronger than bitcoin, पर उसको और स्ट्रांग बनने के लिए और बड़े लेवल पे उछाल लेने के लिए और ऑल्ट कॉइन के इकोसिस्टम को भी अपने साथ ले जाने के लिए ये जो आठ पॉइंट एक परसेंट वाली जो रेजिस्टेंस है, जो आखिरी बार मई में हासिल हुई थी, केवल एक दफ़ा, और वहां से हमने ज़बरदस्त गिरावट ली थी, उस प्रीवियस ऑल टाइम हाई को तोड़ना है। आप समझ रहे हैं मैं किस बारे में बात कर रहा हूं? ये प्राइस है ETHEREUM versus bitcoin, market cap of ETHEREUM versus market cap of bitcoin. तो ये अगर बिटकॉइन, अब इसके लिए दो कारक हैं, या तो बिटकॉइन का प्राइस कम ग्रो करे और ETHEREUM का रिलेटिवली फास्टर ग्रो करे, तो ETHEREUM की जो परसेंटेज है मार्केट कैप की वो फास्टर ग्रो होगी और अपना रेजिस्टेंस तोड़ पाएगी, वो सारे ऑल्ट कॉइन इकोसिस्टम को साथ लेके जाएगी। तो इसलिए हमारा हमारे लिए ये देखना जरूरी है कि बिटकॉइन जो है वो तेजी से ग्रो ना करे, बिटकॉइन ग्रो करे एक लाख डॉलर पे भी जाए, बट उसके रिलेटिवली ETHEREUM की जो पेस है वो ज़्यादा फास्ट हो, इसलिए हमें निगाह रखनी होगी ETHEREUM टू बिटकॉइन रेशो के ऊपर। साथ ही साथ हम बिटकॉइन डोमिनेंस को भी देख रहे हैं, पर ETHEREUM टू बिटकॉइन रेशो जो वो एक तरह से बिटकॉइन की कमजोरी दिखाती है। जितना ETHEREUM स्ट्रांग होगा उतना बिटकॉइन कमजोर होगा, उतने ही ऑल्ट कॉइन स्ट्रांग होंगे। तो यहाँ पे दूसरा तथ्य जो हम काफी टाइम से देख रहे हैं वो है 39.29% की बिटकॉइन डोमिनेंस, जो फिलहाल थोड़ी सी दूर लग रही है, बिटकॉइन दोबारा से ऊपर जा रहा है। तो यहाँ पे जो आ, एक तरह से वो कहते हैं ना गुड टू हैव प्रॉब्लम, अगर यहाँ से बिटकॉइन फास्ट रैली करता है और अपनी 39.29 की डोमिनेंस के सपोर्ट लेवल तक नहीं जा पाता है तो ऑल्ट कॉइन्स थोड़े कम स्लो ग्रो करेंगे। इसलिए दोस्तों इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट मैसेज है, और मैं कई बार रिपीट करूंगा कि अगर आपके पास सिर्फ ऑल्ट कॉइन्स हैं तो ऑल्ट कॉइन्स अपने पीक की तरफ जा रहा है। मैं नहीं कह रहा ऑल्ट कॉइन्स अपने पीक पे जा रहे हैं, ऑल्ट कॉइन यूनिवर्स जो है bitcoin to altcoin dominance जो है वो ऑलमोस्ट मिड लेवल पे है। जब altcoin altcoin dominance level जो ये आपको दिख रहा है, जब अपने 100% लेवल पे चला जाएगा उसके बाद ऑल्ट कॉइन्स में उतना तेजी से उछाल नहीं आएगा, उतनी पार्टी नहीं आएगी, उतना ten x thousand x gains वाले ऑल्ट कॉइन्स कम दिखेंगे आपको जितना अभी आपको दिख रहे हैं और आगे आने वाले एक दो महीने में आपको दिख सकते हैं। तो हमको इसलिए आंखें बंद करके खाली बिटकॉइन के प्राइस को नहीं देखना है, ETHEREUM के प्राइस को नहीं देखना है, बिटकॉइन डोमिनेंस को नहीं देखनी है, हमें ये भी देखना है कि बिटकॉइन और ETHEREUM की लड़ाई कहाँ पहुंच रही है। और इसलिए ज़रूरी है कि ETHEREUM इस 8.1% लेवल के रेजिस्टेंस को तोड़े। उससे क्या होगा, बिटकॉइन कमजोर होगा रिलेटिवली। बिटकॉइन एक लाख पे भले जाए but relative to altcoins वो कमजोर होना चाहिए। या फिर आप प्लीज बिटकॉइन में इन्वेस्ट करना शुरू कर दो, don't put all your investment into altcoins only. ये मेन सारांश है इस वीडियो का। अगर आपको याद हो, ये मैं मई जून से सबको बताता आ रहा हूं कि बिटकॉइन जो है वो सबसे सेफेस्ट इन्वेस्टमेंट है। बाकी सारी चीज़ें 20% गिरती हैं तो बिटकॉइन 5% गिरता है। इसलिए आपको अपने पोर्टफोलियो में बिटकॉइन का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बिटकॉइन की डोमिनेंस जब 39.29 पे जाएगी उसके बाद पंप लेगी, उसके बाद ऊपर जाएगी और फिर ऑल्ट कॉइन्स उतना तेज़ी से ग्रो नहीं करेंगे। अगर हम करदानो की तरफ देखें तो करदानो मुझे लगता है कि जब से उसका स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट आया है, करदानो स्लो है, करदानो स्लो रहेगा, ये हमेशा याद रखिए आप, क्योंकि जब तक अब अब क्या है, अब सिस्टम बन गया है, अब उस पर डैप्स बनेगी, इसलिए करदानो भी अपने माया जाल में घूमता रहेगा, जो है 2.8 डॉलर्स और 2.32 डॉलर्स का जो माया जाल है, मुझे लगता है अगले कुछ हफ्तों तक, इवन लॉन्गर देन जो बाकी ऑल्ट कॉइन्स या बिटकॉइन का जो भी दो हफ्ते का जो सितंबर जिंक्स बचा है, ऑल्ट कॉइन उससे थोड़े ज़्यादा लंबे समय तक माया जाल में रहेगा। पर अल्टीमेटली ऑल्ट कॉइन बहुत बुलिश है, बहुत स्ट्रांग है, बहुत सारे प्रोजेक्ट इस पे आने वाले हैं, और प्रोजेक्ट्स को पहले देखना पड़ेगा कि कितने प्रोजेक्ट्स आते हैं, कैसे बनते हैं। तो फटाफट से बिटकॉइन पे, पे वापस चलें। बिटकॉइन का हमने आपको समरी बता दिया, बिटकॉइन 48,000 पे अटका हुआ है अभी। हमने प्रे करी थी कि 48,000 वाली रेजिस्टेंस के ऊपर ब्रेक करें। अब आप रात को 9:30 बजे वाली कैंडल का वेट कीजिए, अगर वो 9:30 बजे वाली कैंडल 48,000 के ऊपर क्लोज होती है तो शॉर्ट टर्म में बिटकॉइन के लिए अच्छी खबर है, हमारा जो सितंबर जिंक्स है जल्दी खत्म हो जाएगा। पर दोस्तों मैं दोबारा रिपीट करूंगा, मैंने आपको पहले भी बोला था, प्लीज़ बिटकॉइन में इन्वेस्ट करें, सिर्फ ऑल्ट कॉइन मत करें। ये वीडियो का आज मेन समरी आपके लिए ये था। अब फटाफट से हम आ, अपना गिव अवे क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं। एज ऑलवेज हम गिव अवे क्वेश्चन सिंपल रखते हैं और कंटेक्चुअल रखते हैं ताकि आपको सब्जेक्ट समझ में आए। आपको मुझे ये बताना है कि बिटकॉइन का वो जो डोमिनेंस लेवल है, जिस जो बॉटम आउट डोमिनेंस लेवल है, सपोर्ट बिटकॉइन डोमिनेंस का है, वो कितने परसेंटेज पे है, क्योंकि अब हम उससे दूर जा रहे हैं और जैसे जैसे बिटकॉइन डोमिनेंस बढ़ेगा ऑल्ट कॉइन्स में pump relative relative to bitcoin कम आएंगे। आज से मैं आपको एक चीज गाइड करता हूं, प्लीज अपने सारे ऑल्ट कॉइन्स के प्राइस बिटकॉइन के प्राइस पर देखते रहिए, जैसे Ethereum to bitcoin, Cardano to bitcoin, Solana to bitcoin. अगर आपका ऑल्ट कॉइन बिटकॉइन की कंपैरिजन कंपैरेटिवली तेजी से बढ़ रहा है तो वो इन्वेस्टेबल है। आप पिछले चार साल का चार्ट उठा के लाइटकोईन का देख लीजिए, वो बिटकॉइन के कंपैरेटिवली नेगेटिव है। तो वो सी उसी ऑल्ट कॉइन्स में हमें इन्वेस्ट करना है जो बिटकॉइन के कंपैरेटिवली तेज भागता है। अगर बिटकॉइन ने अपनी डोमिनेंस पकड़ ली दोबारा से तो फिर वो ऑल्ट कॉइन्स कई ऑल्ट कॉइन्स के मुकाबले तेज भागेगा। There'll be still better projects, अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स होंगे जो काफी अच्छा परफॉर्म करेंगे, थाउजेंड एक्स वाले भी होंगे, but overall altcoin market, क्योंकि आप में से ज़्यादातर लोग 10, 20, 30 ऑल्ट कॉइन्स में इन्वेस्टेड हो, तो ये वीडियो इसलिए आपके लिए जरूरी थी। थम्स अप करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ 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 पूछो, आई विल आंसर दैट. और गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए तो आप ऑलरेडी कॉमेंट कर ही रहे हैं, तो थैंक यू. अपना ख्याल रखिए दोस्तों, जय हिंद।